अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सऊदी के लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट। ये वीडियो उन सभी लोगों के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है जो लोग अभी सऊदी अरबिया में रहते हैं। इसके साथ हम आपको बता दें कि सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से कई नए रूल्स लागू किए गए हैं। पहली अपडेट आप सभी लोगों के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है जो कोरोना वायरस को लेकर, मतलब कोरोना वायरस में अब काफ़ी ज़्यादा तेज़ी देखने को मिल चुकी है। इसके साथ हम आपको बता दें कि अगर आपका इकामा एक घर लोग कारगर का है तो ऐसे में आपको इस वीडियो को देखना चाहिए, क्योंकि आपके लिए एक इम्पोर्टेंट अपडेट सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से दिया गया है। इसके साथ हम आपको बता दें कि जीएससीए की तरफ से भी एक नया आदेश जारी किया गया है। अगर आप सफ़र करने वाले हो तो ये वीडियो आप ज़रूर देखिए और भी कुछ रिलेटेड जानकारी, सारी जानकारी इस वीडियो में आपको बताएंगे। आप जरूर इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए। दोस्तों, सऊदी की पहली अपडेट सऊदी के वाणिज्य मंत्रालय की तरफ से, और वाणिज्य मंत्रालय का कहना है कि सऊदी अरब में एक यमनी नागरिक सऊदी नागरिक के नाम पर एक फल और मिठाई का धंधा कर रहा है और काफ़ी दिनों से ये कार्य ये कर रहा है। इसका जो मासिक वेतन है वो पंद्रह हज़ार रियाल है और यह एक तरह से जो अपना पैसा है अवैध रूप से अपने देश भेजता रहा है और काफ़ी टाइम से ये सारा कार्य करता है। इसका जो वीज़ा है वो लेबर का है, इसलिए सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से कहा गया है कि इसका जो कार्य है उसको पूरी तरह से बंद कर दिया गया है। जो भी इसका व्यवसाय का कार्य है, जो भी लाइसेंस है वो भी रद्द कर दिया गया है और आगे आदेश दिया गया है कि इसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाए। और यहाँ पर अदालत की तरफ से एक लाख रियाल का जुर्माना भी लगाया गया है। ये लोग ऑनलाइन विज्ञापन भी दे रहे थे, इसलिए इन लोगों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई अभी की गई है। दोस्तों, सऊदी की अगली अपडेट सऊदी के हज और उमरा मंत्रालय की तरफ से, हज और उमरा मंत्रालय की तरफ से कहा गया है कि जो भी सेवा है और सुविधा है उसकी समीक्षा की जा रही है और ये बताया जा रहा है कि 10 दिन के अंदर जो उमरा का सिस्टम है वो स्टार्ट किया जाएगा। और यहाँ पर मंत्रालय ने यह भी कहा है कि हज कंपनी की फीस चुकाने के बाद में हज यात्री को ऑटोमेटिक तरीके से हज परमिट जारी किया जाएगा। हम आपको बता दें कि ये सारा कार्य वेबसाइट के माध्यम से शुरू किया जाएगा और 10 लाख लोग सऊदी अरब में हज उमरा करने के लिए आने वाले हैं। दोस्तों, सऊदी की अगली अपडेट सऊदी के अल जौफ क्षेत्र के कुरैत कमिश्नरेट से है। यहाँ पर कहा गया है कि आवारा कुत्तों ने एक लड़की पर हमला बोल दिया, लेकिन वहां पर एक आदमी जा रहा था, उसने उसको बचा लिया। हम आपको बता दें कि सऊदी के जितने भी लोग हैं उनका कहना है कि अभी जो भी बच्चे हैं उनका निशाना बना जा रहा है, इसलिए जो भी आवारा कुत्ते हैं उन पर कड़ी कार्रवाई की जाना चाहिए और आगे इन पर देख रेख भी किया जाना चाहिए, क्योंकि सऊदी अरब में इस तरह के मामले लगातार देखने को मिल रहे हैं। दोस्तों, अगली अपडेट सऊदी के जवाजात की तरफ से, और यह आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट अपडेट है क्योंकि आधिकारिक ट्विटर अकाउंट के माध्यम से अभी-अभी एक सूचना मिली है, मतलब ये जानकारी मिली है, जहां पर एक व्यक्ति ने पूछा है, कहा है कि हम एक निजी ड्राइवर हैं, हमारा इकामा तीन महीने की अवधि के लिए नवीनीकरण किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है। ऐसे में सऊदी के जवाजात की तरफ से कहा गया है कि अगर आपका वर्क परमिट और अगर आपका कोई भी इस तरह कार्य है तो ऐसे में सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से तीन महीने के न्यूनतम जो भी पैसा है उसके हिसाब से आप कर सकते हो। लेकिन आगे जवाजात की तरफ से स्पष्ट एक जानकारी दिया गया है जिसमें कहा गया है कि घरेलू कारगर, इसके अलावा इसी तरीके के कारगर और वर्क परमिट का शुल्क भुगतान करना या विभाजन करना या इकामा या वित्तीय मुआवजा, इसके अलावा और भी इकामा के शुल्क या निवास परमिट इसमें शामिल नहीं किए गए हैं। मतलब यह है कि अगर आप घर में काम करते हो तो आपका इकामा कुछ इस तरह से नवीनीकरण नहीं किया जाएगा। यह सऊदी के ऑफिशियल वेबसाइट की तरफ से जारी किया गया है, इसलिए आप सभी लोगों को जानकारी होना बेहद जरूरी है अगर आप सऊदी अरब में रहते हो तो। दोस्तों सऊदी की अगली अपडेट हज और उमरा मंत्री की तरफ से कहा गया, मतलब तौकीफ अल रबियाह की तरफ से एक नया आदेश जारी किया गया है, जहां पर कहा गया है कि सऊदी में इस साल हज स्मार्ट कार्ड लागू किया जाएगा और डिजिटल जो भी कार्य है उसके तहत यह कार्य किया जाएगा। मतलब इसमें काफ़ी ज़्यादा डिजिटल सिस्टम का योगदान रहेगा। आगे कहा गया है कि अभी जो देखभाल का कार्य है वो पूरा कर लिया गया है और हज में जो भी तीर्थयात्री आने वाले हैं उनके स्वास्थ्य को सुनिश्चित करने के लिए आगे कार्य किया जा रहा है। दस लाख लोग सऊदी अरब में आने वाले हैं। चौबीस घंटे के भीतर इलेक्ट्रॉनिक सेवा के माध्यम से जो भी कार्य हो किया जाएगा। तो यह एक बहुत ही अच्छी जानकारी है और बहुत ही अच्छी अपडेट है सऊदी के हज और उमरा मंत्रालय की तरफ से। दोस्तों अगली अपडेट एक बेहद इंपॉर्टेंट अपडेट है जो आपको जानकारी होना चाहिए। मतलब अभी जो पेट्रोल डीजल के दाम वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ने वाले हैं, क्योंकि दुबई में भी इसके दाम काफ़ी तेज़ी से बढ़ चुके हैं और इंडिया में भी काफ़ी तेज़ी से दाम इसके बढ़ चुके हैं। इसके अलावा आपको बता दें कि सऊदी ने कच्चा जो तेल है उसको देने और बनाने से भी इनकार कर दिया है, इसलिए और भी तेज़ी से दाम में बदलाव देखने को मिल रहे हैं। इसके अलावा आपको बता दें कि अगर आप अभी किसी विदेश में हो तो आपको सावधान और सतर्क रहना है, क्योंकि सऊदी अरब में जो केस देखने को मिले हैं उसमें जद्दा में दो सौ चौंतीस, इसके अलावा रियाद में दो सौ सात, दम्माम में छाछठ, मक्का अल मुकरमा में बासठ, मदीना में उनतीस, तैफ में यहाँ पर उन्नीस, हफूफ में सोलह, इसके अलावा और भी पंद्रह नए मामले सऊदी अरब के आभा क्षेत्र से दर्ज किए गए हैं। इसमें आगे जो यहाँ पर कहा गया है उसमें आ, मामले देखने को मिले हैं रियाद में एक सौ बाईस, मक्का अल मुकरमा में सैंतालीस, मदीना में एक सौ अड़तालीस और छत्तीस, दम्माम में इकतालीस, तैफ उनतीस, जजान तेरह मामले, जद्दा यानी सबसे ऊपर यहाँ पर केस देखने को मिले। हम आपको बता दें कि सऊदी अरब के अंदर टोटल यहाँ पर नौ हज़ार एक सौ इक्यावन लोगों की डेथ भी घोषित की गई है और गंभीर मामले अभी भी अठहत्तर सऊदी अरब के अंदर कोरोना वायरस के देखे जा चुके हैं। अगर आज के कोरोना वायरस के केस की बात करें तो टोटल सात सौ पचहत्तर कोरोना वायरस के केस हो चुके हैं। टोटल यहाँ पर ठीक होने के मामले भी पाँच सौ अठहत्तर दर्ज किए गए हैं। दोस्तों, सऊदी की अगली अपडेट एक बेहद इंपॉर्टेंट अपडेट है, क्योंकि अपडेट सऊदी के नागरिक उड्डयन के समान पदगण की तरफ से जारी किया गया है कि राज्य के सभी हवाई अड्डे में अभी एक प्रपत्र जारी किया गया है और यह नया प्रपत्र सऊदी के जो भी एयरलाइंस है उनके लिए है। इसके अलावा अगर आप सफ़र करने वाले हो तो भी आपके लिए ये अपडेट है। कहा गया है कि स्वास्थ्य की आवश्यकताओं को पूरा किए बिना आप अभी सफ़र ना करें। अब यहाँ पर जो आवश्यकता है उसके बारे में अपडेट किया गया है कि अगर आप सऊदी अरब में सफ़र करते हो हज उमरा के लिए, इसके अलावा और सफ़र करते हो, तो यहाँ पर अब सभी लोगों को ये रूल्स फॉलो करना होगा। मतलब जहाँ पर अपडेट किया गया उसके अनुसार कहा गया है कि पैंसठ से आपकी उम्र कम हो, इसके अलावा आप पूरे टीकाकरण पूरे कर चुके हो और बहत्तर घंटे के अंदर का आपको कोरोना वायरस का नकारात्मक पीसीआर परीक्षण भी होना बेहद ज़रूरी है। अगर ये रूल्स कोई भी तोड़ता है तो सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से वार्निंग दिया गया है, मतलब जीएसए की तरफ से अभी अभी वार्निंग दिया गया है, जिसमें बताया गया है सऊदी के जीएसए की तरफ से प्राधिकरण की तरफ से जोर देकर कहा गया है कि अगर कोई भी प्रपत्र का अनुपालन करता है, मतलब जो भी रूल्स उसको फॉलो नहीं करता है, तो उसको तुरंत उल्लंघन की श्रेणी में डाल दिया जाएगा, उसके खिलाफ जो कानूनी कार्रवाई की जाएगी, इसके साथ उसको जिम्मेदार भी ठहराया जाएगा कि आपने इस तरह से गलती की है। इसके अलावा आपको बता दें कि अगर आप किसी भी देश में हो तो अभी आप जितने भी स्वास्थ्य मंत्रालय के रूल्स हैं उसको फॉलो करें, क्योंकि नए नए रूल्स सभी देशों में अब लगातार नए तरीके से लागू किए जा रहे हैं। मतलब काफ़ी ज़्यादा बदलाव कर दिया गया है, क्योंकि कोरोना वायरस है और जो मंकी पॉक्स है उसके केस काफ़ी ज़्यादा देश में देखने को मिल रहे हैं।